हलो दोस्तों विल्कम बेक टू मरीन मंत्रा काफी टाइम हो गया था कुछ व्लॉग ऐसा डाला हुआ और काफी लोग मुझसे पूछ रहे थे कि छुटियों में क्या करते हो बाइद वे मैं शिप से उतर चुका हूँ 28 सेप्टमबर को उतरा था तो छुटियों में हम लोग क् लिए है और मेरे टाइम में स्ट के चली शुरू करते हैं पर इद अपर है यह भुझा teed के अजरे आपको मेरे पीछे क्या टेटियों में अático टो फिरते हैं अपर सिपर जाते हैं वापस एच रह तो बड़ो को चुट्टियों में मस्ति करने जो वाली जो बात है वो थोरी हद तक ठीक है, फुली इंडॉस करना सही नहीं होगा इसको, तो हर चुट्टी में ऐसा कुछ नहीं कुछ आ रहा होता है, कभी MMD यारी कि हमारो जो डिपार्टमेंट है, Government of India के द्वारा, वहाँ पे कुछ पेपर जीना पड़ता है फिर से, हर चुट्टी में आपको बैचलर की तरह ये बैग देख रहा हो, ये कंदे पर ये बैग लेके वापस पढ़ाई, लिखाई और उसमें लग जाओ, हलाकि मुश्किल है यार, पढ़ना मुश्किल है इतने चीज़ों के बाद, प्लस नहीं जगा तो रहने के लिए, एको मुटेशन और वो से ब्टेंशन, तो अभी मैंने जो फ्लैट लेवा हो, यहां से काफी धूर है, और वहां से आना जाना मैंने एक मिने तो कैब से किया था, बट छुट्टियों में सेलरी तो मिल नहीं रही होती है, तो अभी मैं वापस आ गया हू तो बस पे कलकाता की एसी बस सर्विस अच्छा है, और कैब सर्विस का प्रॉब्लम क्या है, कलकाता का दो चीज एक्टम जबर दते हैं, एक तो बारिश का जैसे ही पहला दो मुन गिरेगा ना, तो ऐसा आसमन पे रेट जाएगा ओला उबर का, जो कैब समलोग आज के करने वाले हो, तो बेटर एकोनोमिक तो देखना पड़ेगा तुरा ना, भई, फेनेशिल कंडिशन, तो आप जैसे मैं भी तीन-चार महिने के लिए हूँ, तो अम लोग ये ट्रांसपोर्स पब्लिक ट्रांसपोर्स उसकलते हैं, अभी एसी बस लेने वाला हूँ, अभी अभी बारिस होने वाली है, ये देखो, ऐसे नजार आप उने के पुरा पाला चलेगा, वापस बारिस होने वाली है, अलेकि ये बीडिंग्स अबर दस्त, आप मैं अब को दिखाता हूँ, यहां का सिरारियो, और फिर क्लास में चलते हैं, अभी बारिस होने पने के देखो, ये बींग्स अबर दसे, अभीट में चलते हैं, हर लोगों को हर फेज़ेस पर हमें भी प्रोमोशन के जरुवत परती हो प्रोमोशन के लिए हम पढ़ाई कर रहे होता है हाला कि अभी लंच ब्रेक है तो हम लोग गेम्स खेल रहे हैं कोई लंच करने गया है तो पढ़ाई कर रहे होते हैं अलग-अलग क्लास्रूम से हमारा कॉलेज है इस वक्त यह लंच के लिए वापस मस्त लाइन लगी हुए है मतलब इधर शिप पर मस्त पहुष जिंदगी जी के आओ टेबल पर बैटो जी एस खाना सर्व करता है कि लाता है सब दिखाया और यह और अलमोस्ट एक स्टुडेंट लाइफ जी रहे होते हैं बैग पेट पे डालो और चल परो कॉलेज पढ़ाई लिखाए क्योंकि जितने प्रमोशन से सब के लिए पढ़ाई है कसम से पता होता ना इतनी पढ़ाई तो बंदे मैं अगला नहीं इतने बंदे है ना आदे ब सब्सक्राइब तो उनको होब की जवाब ठीक से मिल गया होगा और भी कुछ डाउट से तो कमेंस में बिल्कुल लिख दीजिए अस सुबह सब एक बहुत अच्छा इंसिडेंट वा था हमारे साथ जब यहां से जा रहते हैं तो उन्होंने जो है मुझे रोका और कुछ प् पर जाता है अगर कैमरा हाथ में लेकर निकल जाओ तो इसी के साथ यह वीडियो समाप्त करते हैं अगला कुछ अच्छा सा टॉपिक मेले उसके पर अगला वीडियो जल्दी लाने कोशिश करेंगे क्योंकि अभी तो हम जमीन पर ही है तो ज्यादा मुश्किल आएगी नही कि अधियो जयू कोषछ उपियो जयान